साधी पर गाउं में समाजिक स्रोकार स्मित्थी के मास्क बाट रहे हैं लुदाना में मैडम योगीता लगी हुई है मास्क बाटने में समाजिक सिवा में आज आपको मिलवा रहा हूं वो करोना योदा जो मास्क में बनकर उबरे है समाजिक सुरुकार से आसमित्ती के सदश्य जो लगातार लोगों के शेवा में शीष्टर गाउं से रामचंदर जी मास्क बाटने में लगे हुए हैं और लगातार मास्क बाट रहे हैं अपने गाउं में जाजा कर रामचंदर द्वारा बहुत सारे मास्क बाटे गए हैं जो की समाजिक सरोकार से आसमित्ती द्वारा प योगीता जी और राहूल मोहर जी मास्क बात रहे हैं इनके अलावा भी बहुत सारे कारिय करता जो घर घर जाकर सभी को मास्क दे रहे हैं करोना जैसे महामारी से बचने के लिए मास्क है जुरूरी और इनों इठाना है करोना को बगाना है मास्क को लगाना है यह लगातार क्रोंगर्दा इस काम में लगे हुई है गाउं में घर घर जाकर गलिओं पर न्पॉड़ के चोपालों में हर जगह जाकर मास्क बाते जा रहें धगाताक स्कूररा टॉय देन गाउं में SEC, और हैसी ऒ् tylko चरहें और बातेना वीन श् शर्शाखेडी, केलाज अफरगड, पोरी, साधिपुर, द्यवरड, मालवी, फरमाना में भी मास्क बाटे गए इन लोगों के दुबारा जो लगातार करोना युद्धा बने हुए हैं और जो समाजिक शुरोकार से उसमित्य हैं इसके वोलेंटियर हैं वो मास्क में बनकर उ लगातार मास्क बाट रहे हैं गलियों में जा जाकर रागिरों को रोक रोक कर इनके दुबारा मास्क प्रतान किये जा रहे हैं लगातार मास्क बाटते यह करोना युदा इन्होंने ठाना है करोना को भगाना है और लगातार इन लोग के दुबारा खिलाडियों को भी मास् मास्क लगाना ह然ा जरूरी और जोगज की दूरी है जरूरी येसब इनके द्वारा बताजारा देखिए रोताहस दलाल अकालगड में लगे हुई हैं जो कुरॉणा इधा है सभी लगे हुए हैं। सबी लगे हुई हैं समाजिक सुरोकार सिवसमित्ती के ख्रेटि गाउ में भी मास्क बाठे़ारें लगातार। पोणी गाउं से करम्धिल पत्तरकार जुटे हुए हैं। मनेरगा मस्दूरों को चाई राशन की दुकानों राशन डिपोः वहां भी मास्क बाटे जा रहे हैं। दिदानय भी मास्क बाटे जा रहे हैं। सभी वोलेंटियर अपने अपने घाउ में लगे वे हैं लगा दार मास्क बतने में. जहाँ जहाँ बठे कहें वहाँ पर उकुद चौपाल पर तरजय कें मास्क बतन दारे हैं। नंडगड़ में दन्यसल दलाल लगातार पिछले चार दिनों से मास्क बाट रहे हैं। इसके अलावा आप साधिपूर गाउं में जाएंगे साधिपूर गाउं से भी अनेकों कारिय करता मास्क बाट रहे हैं। दुकास नहरा, दिपक वर्मा और अन्य भाई भी मास्क बाट रहे हैं जो लगातार पिछले दिनों से।